According to many celebrities, अगर इंडस्ट्री में नेम और फेम दोनों चाहिए तो कुछ इंट्रेस्टिंग सा नाम रखना जरूरी है यही रीजन है कि बहुत से हॉलिवूड अक्टर्स अपना नाम बदल के एक इंट्रेस्टिंग सा नाम रखते हैं आज हम उन्ही हॉलिवूड अक्टर्स के बारे में बात करने वाले हैं So, बॉलिवूड हो या हॉलिवूड दोनों में ही ऐसे अक्टर्स हैं जिनके रियल नेम से उनको कोई नहीं पहचानता आज हम इन्ही अक्टर्स के बारे में बात करेंगे Hey guys, hello, I hope you are doing great and having a good day So, हमाई लिस में सबसे पहला नाम है Michael Keaton का Michael Keaton एक बहुत ही मशूर अक्टर है उन्होंने हॉलिवूड में आने से पहले अपना नाम बदला उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि हॉलिवूड में पहले से ही उनके रियल नेम पे एक अक्टर स्टैबलिश थे उनका रियल नेम माईकल डॉगलस था और इंडस्ट्री में पहले से ही माईकल डॉगलस और केंटर नाम के अक्टर स्टैबलिश थे यही रीजन था उनका अपना नाम बदलने का Nicholas Cage Nicholas Cage एक बहुत ही जाने माने अक्टर है हॉलिवूड के उनकी पॉपुलारिटी बहुत जादा है उन्होंने अपना नाम इसी लिए चेंज किया क्योंकि वो नहीं चाहते थे उनका कमपैरिसन उनके अंकल से हो उनके अंकल जो एक डायरेक्टर भी है उनसे बचने के लिए उन्होंने ऐसा किया उनका रियल नेम है निकोलस किम कुपाला और उनके अंगल का नाम है फ्रांसिस फोर्ड कुपाला यही रीजन है कि उन्होंने अपना नाम बदला बहुत कम लोग इंडस्ट्री में जानते हैं कि वो दोनों को रिलेटेड हैं थर्ड नंबर पे हैं आंडू लिंग कोलन आंडू लिंग कोलन जब इंडस्ट्री में आना चाहे तो उनके एजन्ट एक ही बात पे अटक गए उन्होंने ये बोला कि उन्हें अपना नाम बदल लेना चाहिए और एक इंट्रेस्टिंग सा नाम रख लेना चाहिए क्योंकि उनका नाम बहुत गूफी है उनका बिर्द नेम था आंडू जेम्स कटलोक उन्होंने ये बताया कि उन्होंने अपना नाम अपने एजन्ट के कहने पर चेंज किया और ये भी बताया कि जब उनके फादर इस बारे में जाने तो वो बहुत ही अपसेट हुए और उनके ग्रैंट फादर ने तो उनसे बहुत दिन तब बात भी नहीं की फोट नमर पे है नेटला पोर्टमेंट नेटला पोर्टमेंट एक जानी मानी हॉलिवोड आक्टरस है उन्होंने अपने व्लॉग में बताया कि जब वो अमेरिका आई उससे पहले ही उन्होंने अपना नाम बदल दिया था उनका जनम इस्रेल में हुआ था और उनका ट्रेडिशनल नेम हर्बू रखा गया था बाद में उनका नाम नेतला शरलाग के नाम से रखा गया बट जब वो 1984 में अमेरिका शिफ्ट हुई तब उन्होंने रिसाइड किया कि उन्हें अपना नाम बदल लेना चाहिए और उन्होंने अपना सरनेम पोर्टमेन रखा जो उनकी ग्रांड मदर का भी नाम था Interestingly उन्होंने अपना नाम लास्ट में बदला और अट लास्ट उनका नाम नेतल अपोर्टमेन हुआ फिफ्ट नंबर पे हैं जूलियाना मौरे जूलियाना मौरे ने एक इंटर्व्यू में बताया था कि उनका नाम पोस्फुली चेंज किया गया था क्योंकि स्क्रीन स्टार गाइड में पहले से ही डो आक्टर के नाम उनके रियल नेम पे थे उनका रियल नेम जूलियाना आना स्मित था जूलियाना ने ये भी बताया कि ये दोनों नाम उनके पैरेंस से कनेक्टे थे उनके father का surname था Smith और उनकी mother का नाम था Anna This is the only reason उन्होंने दोनों नाम कनेक्ट करके अपना नाम बनाया था But eventually उन्हें अपना नाम बदलना पड़ा इसी तरह हम जान सकते हैं कि Hollywood में बहुत से actors हैं जिन्होंने अपने किसी ना किसी रीजन की वज़े से नाम बदले If you like this video, please turn the black thumb into blue Subscribe to our channel Glamdia, press the bell icon for more updates Till then, stay safe, stay happy, goodbye